देखो भैया, इन दीवारों पर नेवी ब्लू कलर का पेंट करना और बाकी इन दोनों दीवार पर डार्क येलो या फिर रॉयल ऑरेंज कलर करना। मेरा कमरा एकदम प्यारा दिखना चाहिए। और एक बार ये छत भी देख लो, इसमें जो सीलन आ रही है, सबसे पहले उसका कुछ जुगाड़ करो।
ये तो मैडम जी बारिश के मौसम में थोड़ी बहुत सी सीलन तो आती है, बाकी इसमें इंटीरियर का काम करवाइए और आपके कमरे का नक्शा ही बदल जाएगा।
परफेक्ट, आप काम स्टार्ट कर दीजिए।
अंजलि, जल्दी से मेरी टाई बाँध दो।
आई मानव।
कमरे में इंटीरियर वाले को देखकर मानव अंजलि से पूछता है, अंजलि, तुमने फिर से इंटीरियर वाले को बुलवा लिया? अभी कुछ टाइम पहले ही तो कमरे की डेकोरेशन कराई थी।
Aarav, it's been three months and अब मैं इस कलर से बोर हो गई हूँ, इसीलिए चेंज करवा रही हूँ। बारिश का मौसम भी आने वाला है।
ठीक है, तुम्हें जैसा ठीक लगे करवा लो। Okay, bye bye, love you. Manav अपनी लग्जूरियस कार में बैठकर ऑफ़िस निकल जाता है, जहाँ अंजलि अपने अच्छे खासे कमरे को फिर से बदलवा रही थी। वहीं गरीब परिवार की बहू सलोनी अपने ससुराल की टपकती छत से काफ़ी ज़्यादा हद तक परेशान थी। उसका ससुराल कच्ची बस्ती में था, जहाँ बारिश के चलते सड़कों का हाल जल भराव से बेहाल था।
अरे सलोनी, मुझे दो रोटी बनाकर दे दो। अरे भाई काम पर जाना है।
अरे कहाँ पर बैठकर बनाएगी बहू रोटियाँ? अनिल, तू देख तो रहा है, पूरे घर में तो बारिश का पानी भरा पड़ा है, रत्ती भर भी जगह नहीं बची है।
कोई नहीं, फिर मैं जाता हूँ, आज ऐसे ही टाइम काट लूँगा।
अजी रुकिए तो, ऐसे दिन भर भूखे शरीर में मेहनत कैसे करोगे? तुम बैठो, मैं बनाती हूँ रोटी।
सलोनी इधर उधर देखती है और बाहर एक बहुत ही बड़ा टाइल सा रखा देखती है, जिसे वो उठाकर घर के अंदर ले आती है और उसे ईंट पर रखकर तखत जैसा बना लेती है और चूल्हा जलाने की कोशिश करने लग जाती है।
<laughs> हे भगवान, पूरा का पूरा चूल्हा गीला है, आज भी नहीं सुलग रही है। चंदा, वो दीवार के ईंट में जो पन्नी दबा रखी है, उसे जरा देना।
ये लीजिए भाभी।
चिंता क्या कर रही है बहू, पन्नी से आँच सुलगाएगी, इसका धुआँ बिल्कुल भी ठीक नहीं, ऊपर से तू पेट से है, तेरे लिए तो बहुत हानिकारक है।
माँ जी मेरी चिंता मत कीजिए, ठीक हूँ मैं।
ससुराल में अपार गरीबी के चलते सलोनी केवल रोटियाँ बनाकर रख देती है। सब कोई नमक लगाकर खाने लगते हैं। तभी सलोनी की बेटी सबकी सूरत देखे जा रही थी।
क्या बात है रिंकी बेटी, तुम खा क्यों नहीं रही रोटी? <laughs> मुझको रोटी नहीं खानी मम्मी, मुझको पकौड़े खाने हैं। बारिश के मौसम में तो सबके घर में समोसे कचौड़ी पकौड़े बनते हैं, हमारे घर में ये सब क्यों नहीं बनता?
ये सुनकर दर्द भरे गम से सलोनी की आँखों से आँसू छलक जाते हैं और वो अपने बेहतर खुशहाल मायके के दिनों को याद करने लगती है।
जहाँ दोनों बहनों के बीच पकौड़े की रेस लगी हुई थी।
देख लो सलोनी दीदी, तुमने रेस लगाई है, हार गई तो बाद में मुझे ब्लेम मत करना। अगर मैं जीती तो पिज्जा खिलाना पड़ेगा। चैलेंज एक्सेप्ट है ना? हाँ बिल्कुल, पहले जीत कर तो दिखा।
दोनों बहनें बारिश को देखकर गपा गप पकौड़े खाने लगती हैं और सलोनी बाजी जीत जाती है।
ये I am the winner. अब तू पिटेगी शर्त के मुताबिक।
तभी अंजलि भागकर रसोई में पकौड़ी बना रही माँ के पास आ जाती है।
<laughs> ओह मम्मी, मुझे बचा लो। अच्छा बच्चू, तुझको क्या लगता है माँ के पीछे छिप के बच जाएगी तू? चुपचाप से दो घूसे खा ले।
हे भगवान, तुम दोनों बहनों को लाज शर्म आती है कि नहीं? शादी लायक उम्र हो गई है तुम दोनों की, फिर भी उछल कूद मचा रही हो। जल्दी से दोनों तैयार हो जाओ।
क्यों माँ, कोई आने वाला है क्या?
हाँ, पंडित जी तुम्हारे लिए रिश्ते लेकर आने वाले हैं। अगर परिवार वाले अच्छे हुए तो दोनों के फेरे एक ही मंडप में पड़वा दूँगी।
कुछ देर में पंडित जी आ जाते हैं।
देखिए बहन जी, दो रिश्ते लाया हूँ। ये सुमित्रा जी का बेटा मानव है। कोठी बाड़ी नौकर चाकर सब है इनके पास। परिवार भी लंबा चौड़ा नहीं है। दोनों माँ बेटे हैं केवल। बाकी ये एक दूसरा रिश्ता है। मिडिल क्लास है, लड़का ठीक ठाक कमा लेता है। वैसे खास अमीर लोग नहीं है ये।
वो तो ठीक है पंडित जी, मगर लड़के का घर बार तो अच्छा है ना?
हाँ, पुश्तों का बनाया एक मकान है, उसी में रहते हैं।
सलोनी बेटी, तू मेरे साथ आ।
अंजना सलोनी को अपने साथ कमरे में लाती है।
क्या बात है माँ, तुम मुझको यहाँ क्यों लाई हो?
देख बिटिया, तू तो जानती है तेरी छोटी बहन कितनी ख्वाहिशों वाली है। अगर उसकी शादी हम अमीर परिवार में करेंगे तो उसमें अच्छा खासा खर्चा भी लगेगा। उसके बाद तेरी शादी के लिए हम पैसे जोड़ते जोड़ते ही एक टाइम बाद जोड़ेंगे। तू तो फिर भी इस परिवार में गुजारा कर लेगी, मुझे तुझ पर भरोसा है।
सलोनी नम आँखों से अपनी माँ की सूरत देखकर कहती है।
माँ, मुझको ये रिश्ता स्वीकार है। तुम छोटी की शादी अच्छे से करना, वो अच्छे घर में जाएगी तो मुझे भी खुशी होगी।
सलोनी का यह फैसला दोनों बहनों की किस्मत बदल देता है। अंजलि ऊँचे अमीर खानदान की बहू बन जाती है तो सलोनी मध्यम वर्गीय ससुराल में आ जाती है, जहाँ उसे हर चीज़ में सोच संभल कर चलना पड़ता है।
यकीन ही नहीं होता कि पांच साल हो गए हम दोनों बहनों की शादियों को। कल तक हम दोनों का एक मायका था, आज हमारी अलग अलग गृहस्थी है।
लगभग दो तीन घंटे के बाद बरसात थम जाती है, तभी ससुर प्यारे लाल कहते हैं।
अरे लगता है पास पड़ोस में पकौड़े बन रहे हैं। आहा, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। बहू, थोड़े बेसन का पकौड़ा बना ले तू भी।
जी बाबूजी।
जैसी सलोनी रसोई में आकर देखती है तो वहाँ कोई सामान नहीं होता। अपने रसोई की ऐसी परिस्थिति पर उस गरीब बहन का दिल रो पड़ता है।
हे भगवान, रसोई में बेसन तो दूर, एक चुटकी नमक भी नहीं है। ये कैसा नसीब लिख दिया है तूने विधाता। <laughs>
जहाँ गरीब बहन के लिए बारिश का मौसम गम भरा था तो वहीं अमीर बहन के घर के यही मौसम खुशियाँ ही खुशियाँ लाया था।
ये मौसम का जादू है मितवा, न अब दिल पे काबू है मितवा। नैना जिसमें खो गए, दीवाने से हो गए, नजारा वो हर सू है मितवा। ओहो हो ये मौसम का जादू है मितवा। ये बन गई मेरी रील, जरा देखो तो। वाह इट्स सो कूल। पता नहीं आज सलोनी दी की बहुत याद आ रही है।
ऐसा कहते हुए सलोनी की आँखें नम हो जाती हैं, तभी सास सुमित्रा बोलती है।
अरे अंजलि बहू, नीचे आ जा, गर्मा गर्म पकौड़े हैं, खा ले, वरना ठंडे हो गए तो स्वाद आधा हो जाएगा।
आई मम्मी जी।
अंजलि जैसे नीचे आती है तो उसकी बेटी नायरा मुँह फुलाकर बैठी होती है।
अले ले ले, क्या बात है, मेरी प्रिंसेस मुझसे गुस्सा है? यस मामा, मैं आपसे बहुत गुस्सा हूँ क्योंकि आप मुझे आजकल कहीं घुमाने नहीं ले जाती। ओके बाबा, हम कल घूमने चलेंगे, पक्का।
भारी बरसात के चलते अनिल को लगभग दो तीन दिनों से ज़्यादा काम मिले हो जाते हैं। ऐसे में सलोनी के घर का चूल्हा नहीं जलता। ऐसे में दिन रात बरसती बारिश उन्हें अलग तंग किए हुए थी। तभी अंजलि अपनी बेटी के साथ बहन के ससुराल के लिए निकल जाती है।
मम्मा, हम कहाँ जा रहे हैं?
हम तुम्हारी मासी के घर जा रहे हैं मिलने के लिए।
अंजलि कुछ ही घंटों में उस एड्रेस पर पहुँच जाती है, जहाँ मूसलाधार बारिश हो रही थी। पूरी सड़कें भरी हुई थी।
नायरा बेटा, कार यहाँ से आगे नहीं जा पाएगी, हमको पैदल चलना पड़ेगा।
लेकिन मम्मा, ये तो कितना डर्टी वाटर है।
कोई बात नहीं, गोद में आ जाओ मम्मा के।
अंजलि किसी तरह थोड़ा आगे बढ़ती है, जहाँ एक फटी पुरानी साड़ी पहने दुकान पर राशन के लिए सलोनी खड़ी थी।
लाला जी, थोड़ा राशन पानी दे दीजिए, मेरा परिवार भूखा है, तीन दिन हो गए चूल्हा जले।
अरे तो मैं क्या करूँ इसमें, है? नकद राशन कभी खरीदा है तूने? जब देखो मुँह उठाकर उधार का खाने आ जाती है। चल भाग यहाँ से।
लाला अकड़ से उसे धक्का मार देता है। सलोनी कीचड़ में गिर जाती है, तभी अंजलि उसे उठाती है।
आप ठीक तो हैं? और तुम लेडीज़ के साथ कैसे बात करते हो? आता नहीं है क्या? रहने दीजिए, कोई बात नहीं।
जैसे ही अंजलि आवाज़ पहचान कर पीछे मुड़ती है तो अपनी बहन को इतनी गरीबी और बुरी हालातों में देखकर उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है और आँखों से आँसू बहने लगते हैं।
सलोनी दीदी, आप ऐसी हालत में, ये सब कैसे हुआ? नसीब नसीब की बात है छोटी, चल आजा घर चल।
सलोनी अपनी अमीर बहन को अपने टूटे फूटे कच्चे मकान में लाती है, जहाँ की दशा बारिश के चलते बहुत खराब थी और छत का आधा हिस्सा भी टूटकर घर में गिरा पड़ा था।
माँ जी, छत कैसे टूटी? अरे इतनी भयंकर बरसात में कहाँ छत टिकती? हम जैसे गरीबों के दरवाजे में तो दुख मुसीबत आती रहती है, इसमें कौन सी नई बात है?
ये कहते कहते गायत्री फूट फूट कर रोने लगती है। इतने के बाद अंजलि कहती है,
दीदी तुम कितनी कठिनाई से गुजर रही थी, एक बार तो अपनी बहन को याद कर लेती। माँ जी चुप हो जाइए, आप सब मेरे साथ चलिए। जब तक ये घर पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हो जाता आप वहीं रहेंगी। नहीं अंजलि, मैं और मेरे परिवार वाले तुझ पर बोझ नहीं बनना चाहते। हम ठीक हैं, हम इसी में गुजारा कर लेंगे। ठीक है, तो मैं भी यहीं रहूंगी, इसी में अगर तुम नहीं चली तो।
बहन के जिद के आगे सलोनी तैयार हो जाती है। कुछ दिनों तक सलोनी और उसके गरीब ससुराल वाले अंजलि के यहाँ ठहरते हैं और थोड़े दिनों बाद जब उनका अपना घर तैयार हो जाता है तो वो वापस आ जाते हैं। तभी अनिल हाथ जोड़ते हुए अंजलि के पति से कहता है,
समझ में नहीं आ रहा आपका एहसान कैसे चुकाऊंगा। आपकी वजह से आज मेरे परिवार के सिर पर छत आ पाई है।
अनिल भैया ऐसा मत कहिए, रही बात एहसान की तो आप मेरे साथ मेरी कंपनी में काम कर लीजिए, मेरा कारखाना संभाल लीजिए। ये सुनकर अनिल बेहद खुश होता है क्योंकि बारिश के मौसम में लंबे वक्त से बेरोजगार था। अब सब ठीक था, दोनों बहनें अपने अपने ससुराल में खुश थीं।